हलो फ्रैंड प्रियंकास किचिन में आपका स्वागत है तो कैसे हैं आप सब लूग आई होब आफ सब लूग ठीक होंगे तो आज हम बना रहे हैं लक्नों की स्पेशल दाल सुल्दानी यह उमने अरहर की दाल ली है यह बन बावल दाल ली हैं हमने इसमें हमने डाल लिया सीरी आ गई है और देके बीखे दाल हआ है अब में लगाएंगी तड्का लगाना है मगर बटर हमारा जल जाता है इसलिए हमने इसमें पहले घी डाला है उसके बाद हमने बटर डाला है देखिए बटर हमारा गरम हो रहा है अब इसमें हम डालेंगे जीरा और हिंग इसे बूल लेंगे अब इसमें डाल देंगे बारे कटी हुई प्याज ये में दो प्याज ली है और अब इसे अच्छे से भूल लेंगे तो देखिए प्याज हमारी गोल्डन ब्राउन हो गई है अब इसमें डाल देंगे टमाटर जो हमने पीज्के रखे हैं यह एक टमाटर लिया है देखिए इस अच्छे से भून लेंगे इसमें डाल देंगे मसाले इसमें डाल लिया है लाल मिर्च यह हमने कस्पीडी लाल मिर्च डाली है एक चमच अब इसमें डाल देंगे मलाई तो देखिए यह हमने दूद की घर के दूद की मलाई ली है तो देखिए अकर इसे आप चलाना बंद कर देंगे तो मलाई नीचे से चल जाएगी तो देखिए इसमें हमने डाल दिया गरम मसाला हल्दी ओ नमक इसमें पहले ही डाल चुके थी तो अब हमने डाल दिया इसमें डाल यह देखिए अब इसे मिक्स कर लें कि देखिए कितनी अच्छी दाल बनी है यह देखिए अब इसमें एक तड़का और लगाएंगे हम यह हमने डाल दिया साउत लाल मिर्च इसमें थोड़ी सी डाल दिया कलर वाली रेड मिर्च आप इसमें तड़का लगा दिया है तो देखिए हमारा इसमें दूसरा तड़का लग गया है अब देखिए इसमें हम लगाएंगे इसमोग जिसे इसमें और अलगी टेस्ट आ जाएगा और खुस्बू भी बहुत जाएगी तो देखिए हमने इसमें से कोईला निकाल दिया है कि यह देखिए कि इतनी अच्छी डाल हो गई है हमारी कि अब इसमें उपर से डाल देंगे बटर कि धनिया पत्ते डाल देंगे यह देखिए कितनी अच्छी डाल बनी है तो नवावों को नौन बेज ही बहुत पसंद था मगर एक ऐसी है यह भी एक ऐसी चीज है जो नवावों को बहुत ही पसंदी यह है डाल सुल्तानी तो देखिए हमने एक बावर में पलट लिया है और इसमें उपर से डाल दिया है बटर तो देखिए कितनी अच्छी लग रही है हमारी दाल सुल्तानी आप भी इसे घर पे बनाईए खाईए यह देखिए अगर आपके हमारी वीडियो पसंदा यह से लाइक करें चैनल पर सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो कैसी लगाए बो कमेट में बताइए और ज्यादा से जादा शेयर करें टेक यह स्टेए हूं स्टेए सेव थैंक यू